दोस्तों धन्यवाद करते हैं। एक बार मैं सागर फिर से आप सबों को स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल में। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हम लोगों का अभी चल रहा है Characteristics of computer, इसका फर्स्ट पार्ट आपने देखा था। आज हम लोग सेकंड पार्ट की बात करेंगे। रिलायबिलिटी तक हम लोग देख चुके थे, आज रिलायबिलिटी से आगे हम लोग देखते हैं। दोस्तों तो आज हम लोग देखेंगे स्टोरेज कैपेसिटी के बारे में। ये Characteristics of computer जो कंप्यूटर फंडामेंटल के अंदर में आता है उससे रिलेटेड हम लोग बात कर रहे हैं। तो स्टोरेज कैपेसिटी में क्या है कि memory is a very important characteristic of computer. किसी भी इंसान का जो मेमोरी होता है, या तो आप, आप जो याद रखते हैं अपने दिमाग में, तो याददाश्त रखने की शक्ति जो आप स्टोर करके रख सकते हैं, तो कंप्यूटर के पास भी मेमोरी होता है जिसको वो स्टोर करके रखता है। तो वो इसके अंदर बहुत कैपेसिटी होता है जो एक इंसान अपने दिमाग में नहीं रख सकता है, उससे ज़्यादा कैपेसिटी स्टोर करने का होता है कंप्यूटर के अंदर में। और ये बहुत बड़ा लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को एक समय में स्टोर करके रख सकता है। ये किसी भी प्रकार का डेटा, चाहे वो इमेजेस हो, ऑडियो हो, वीडियोस हो, टेक्स्ट हो, किसी भी प्रकार के डेटा को ये स्टोर करके रखने में सक्षम है कंप्यूटर। नेक्स्ट आता है ऑटो ऑटोमेशन। ऑटोमेशन का मतलब क्या है कि computer is an automatic machine. इसका मतलब क्या होता है कि कंप्यूटर किसी भी कार्य को ऑटोमेटिक करता है, ठीक है। जब कंप्यूटर किसी भी काम को या किसी भी वर्क को यूज़र से रिसीव करता है, उसका जो प्रोग्राम है, आपने कोई अगर कंप्यूटर को काम दिया तो ये हुआ कि कंप्यूटर उस काम को रिसीव किया। रिसीव करने के बाद में कंप्यूटर क्या करता है, उसको स्टोर करता है, और स्टोर करने के बाद उस पर क्या होता है, उसके ऊपर जिस तरह का इंस्ट्रक्शन यूज़र ने उसको दिया है वो उस काम को ऑटोमेटिकली करता है विदाउट एनी ह्यूमन इंटरेक्शन। वो किसी से मदद नहीं लेता है, वो ऑटोमेटिक वो काम करता है। इसीलिए कंप्यूटर को ऑटोमेटिक मशीन या इसको ऑटोमेशन थ्योरी भी बोला जाता है। इस बात को याद रखिएगा आप लोग। और दोस्तों क्या हुआ कि Characteristics of computer में मैंने एक पार्ट और रखा है, reduction in paper work and cost. ये क्या होता है, जब से कंप्यूटर आया है आ, तब से क्या हुआ है कि हमारा जो पेपर वर्क है, पेपर वेस्टेज है बोल सकते हैं उसको, वो बहुत कम हो गया है। पेपर वर्क जो कॉस्ट लगता था, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में आप जाइए तो ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है, वहाँ पे पेपर वर्क में कमी आया है, लेकिन काम में जो प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा स्पीड है, वो स्पीड हुआ है काम उसका, बहुत तेज़ हुआ है काम करने का तरीका, ठीक है। और किसी भी फाइल को हम लोग इलेक्ट्रॉनिक डेटा बना के जब रखते हैं, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में रखते हैं, उसको रिट्रीव करना ज़्यादा आसान होता है। आ, कभी भी उसको रिट्रीव कर सकते हैं और उसको मेंटेन कर सकते हैं, चाहे वो जितना बड़ा भी डेटा हो। लेकिन आ, जब बात आती है रजिस्टर मेंटेन करने की, तो रजिस्टर धीरे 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 एक समय ऐसा आता है कि पुराने रजिस्टर को डिस्ट्रॉय करना होता है, लेकिन जब से इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में जो फाइल आ गया है रखने के लिए, तो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में जो फाइल रखा जाता है वो कितना बड़ा भी हो उसको हम लोग बहुत लंबे समय तक स्टोर करके बैकअप लेके कहीं भी रख सकते हैं। शुरू शुरू में क्या होता है, ऑफिस जब भी स्टार्ट करते हैं तो फर्स्ट टाइम में थोड़ा सा हाई अमाउंट लगता है हम लोग को कंप्यूटर इंस्टॉल करने में, लेकिन उसके बाद अगर देखा जाए तो हमारा रिड्यूस, हमारा जो कॉस्ट है वो काफ़ी रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। और ये बहुत आसान भी हो जाता है लोगों को काम करने में, कॉस्टिंग बहुत कम होता है। शुरू का कॉस्ट लगता है, लेकिन अगर बाद का कॉस्ट अगर हम कैलकुलेशन करें तो वो बहुत आसान हो जाता है धीरे धीरे और बहुत कम हो जाता है। आगे अगर हम लोग बात करें डिसएडवांटेजेस ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर का दुष्परिणाम क्या होता है या डिसएडवांटेज क्या होता है, उसका हानि क्या है कंप्यूटर से, ठीक है। तो कुछ कुछ चीज़ें हैं जो कंप्यूटर समझ नहीं पाता है, इसको लोग डिसएडवांटेज कहते हैं। जैसे उसके अंदर नो आईक्यू, उसके अंदर कोई भी इंटेलिजेंसी नहीं होता है। इंटेलिजेंस दैट मीन्स कि नो इंटेलिजेंस बोलते हैं इसको, इंटेलिजेंस क्यूरी। किसी भी चीज़ को कंप्यूटर खुद से नहीं कर सकता है, खुद से उस चीज़ को नहीं सोच सकता है। जब तक उसको कोई यूज़र कोई इंस्ट्रक्शन न दे तब तक वो कंप्यूटर काम नहीं करेगा। कंप्यूटर कभी भी खुद डिसीजन लेने में आ, माहिर नहीं है, सक्षम नहीं है, इसीलिए इसको नो आईक्यू के दर्जे में रखा गया है, क्योंकि ये एक मशीन है तो मशीन की तरह ही काम करता है। आगे के अगर हम लोग पार्ट देखें तो आगे के पार्ट में है डिपेंडेंसी। मतलब क्या है कि कंप्यूटर हमेशा यूज़र के इंस्ट्रक्शन के ऊपर डिपेंडेंट होता है। जैसे मैंने पहले ही बोला कि कंप्यूटर खुद से कोई काम नहीं कर सकता है। जब खुद से कोई काम नहीं कर सकता तो हम लोग क्या होता है, डिपेंड हो जाते हैं। उससे से कंप्यूटर डिपेंड होता है, जब तक आप उसको कोई काम नहीं देंगे वो काम नहीं करेगा पूरी तरह से, ठीक है। तो ये टोटली यूज़र के ऊपर, कंप्यूटर का जो यूज़र होता है उसके ऊपर, ये उसके इंस्ट्रक्शन के ऊपर डिपेंडेंट होता है। कंप्यूटर को अच्छे से चलाने के लिए या लंबे समय तक चलाने के लिए उसको डस्ट फ्री इन्वायरमेंट में रखना पड़ता है, क्योंकि कंप्यूटर क्या करता है, खुद से आ, कोई अच्छा इन्वायरमेंट चूज़ नहीं चूज़ नहीं कर सकता है कि हमको इस इन्वायरमेंट में रहना है, या वो खुद से अगर उसके अंदर डस्ट आया तो वो खुद से साफ भी नहीं कर सकता है। तो इस चीज़ को थोड़ा ध्यान में रखना है कि उसको हमेशा एक अच्छा इन्वायरमेंट में, एक अच्छा डस्ट फ्री इन्वायरमेंट रखने से क्या होता है, ये बेहतर काम करता है। कंप्यूटर के अंदर कोई फीलिंग नहीं होता है, कोई इमोशन नहीं होता, उसके अंदर कोई प्यार मोहब्बत वाली चीज़ नहीं होती है, ठीक है। इस बात को हम लोग याद रखिएगा। कभी भी वो जज नहीं कर सकता है, सबसे बड़ी बात है। उसके अंदर फीलिंग्स तो होता नहीं है, इमोशंस तो होता नहीं है, वो जज भी नहीं है। हम लोग जजमेंटल बन जाते हैं ना, भाई तू ऐसा है कि तू तो गया काम से। वो कंप्यूटर कभी नहीं करता। कंप्यूटर को मारो, लात मारो, गुस्सा मारो, घाटा आपको होगा, कंप्यूटर को कुछ भी होने वाला नहीं है। और कंप्यूटर कभी भी अपने एक्सपीरियंस से सीखता भी नहीं है। अगर आज गलती, आज गलत सवाल पूछें आप और दोबारा फिर आप कल गलत सवाल पूछेंगे तो वही जवाब देगा। मतलब कंप्यूटर कभी भी अपनी गलतियों से खुद नहीं सीखता है। तो दोस्तों ये Characteristics of computer आज ख़त्म होता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।
सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ वो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन के रूप में मिल जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक, धांसू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद दोस्तों।